ये मुंबई खोपोली बाईपास है और नागोटने से हम लोगों ने लेफ्ट मारा है और ये रोड जो है ये सीधा पाली गणपति के लिए जाता है। तो इसी रास्ते पे गणपति मंदिर के पहले Sudhagad के लिए एक लेफ्ट आएगा, तो मैं वो लेफ्ट आपको बताऊंगा। उन्हेरे कुंड, लेफ्ट में उन्हेरे कुंड है, सीधा पाली है। लेफ्ट में जो उन्हेरे कुंड है हमें लेफ्ट मारना है आगे से। और ये रास्ता जो है ये जाता है गर्म पानी के कुंड की तरफ। तो अभी मैं आपको जो लेके जा रहा हूँ गर्म पानी का कुंड है, वहाँ पे हम जाएंगे और वहीं से सीधा रास्ता ये उन्हेरे गांव में जाता है, जहाँ पे आपको पवार जी मिलेंगे जो दवा देते हैं।
आता हा माझा तिसरा महिना आहे, मला खूप फरक पडला आहे. मी आता बघा कसा आहे, एकदम कडक.
फरक पडला म्हणजे आतून जी सूज होती ती जरा कमी झालेली आहे.
हाँ, कमी झाले
काय आणि खायला वगैरे व्यवस्थित हातानं जमतं.
अच्छा। नमस्कार दोस्तों, मैं सूर्या रावणे और आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। 2 महीने पहले मैंने एक पाली का वीडियो बनाया था जहाँ पे पवार जी है जो ना कैंसर पेशेंट्स का ट्रीटमेंट करते हैं Ayurvedic पद्धति से, और उनके पास काफ़ी पेशेंट्स आके गए। आज संडे है और मैं पाली जा रहा हूँ, वहाँ पे आज पेशेंट्स आने वाले और जो 2 महीने में उन्होंने मेडिसिन लिया है तो उनको किस तरीके का रिजल्ट आया है या कितना आराम पड़ा है वो वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ। तो वहाँ पे मैं लोगों के इंटरव्यू करूँगा। मुझे 9 बजे पहुँचना है और मैं 6:30 अंधेरी से निकला हूँ। मुझे ज्वाइन किया दीपक चौहान, इन्हें मैं जोगेश्वरी से इनको पिकअप किया था और अर्ली मॉर्निंग थोड़ा अंधेरा 6 बजे ज़्यादा होने के कारण मैंने वीडियो स्टार्ट नहीं किया था। और अभी जहाँ मैं हूँ ये पंचमुखी हनुमान मंदिर है, मारुति मंदिर। हम जब भी यहाँ से पनवेल की तरफ जाते या रत्नागिरी या रायगढ़ की तरफ जाते तो हम यहाँ पे इनके दर्शन करके इनको नमस्कार करके ही जाते हैं। जय श्री पंचमुखी मारुति जय। मुंबई गोवा रोड पे मैं आपको रास्ता बताऊंगा, नागोटने से फिर कहाँ से लेफ्ट राइट है वो सारी मैं जानकारी आपको दूंगा, तो आप मेरे साथ इस वीडियो में बने रहे। कलमबोली से पनवेल के लिए पहुंचा तो मैं अभी राइट मारूंगा यहाँ से गोवा रूट के लिए और मैं आपको थोड़े थोड़े विजुअल्स बताते जाऊंगा, तो उसमें आपको आइडिया मिलेगा कि कहाँ से कैसे जाना है।
या चहा प्यायला बसूया।
अब
तो अभी जस्ट हमने कर्नाळा क्रॉस किया है और कर्नाळा क्रॉस करने के बाद में बांधनवाडी गाव है। तर आम्ही आता थांबलोय, थोडं चहा घेऊया इथे। हे ताई इथे गरम गरम चहा आणि वडापाव वगैरे करतात आहे। तर मी इथे चहा घेणार आहे, वडापाव खाणार आणि पुढे प्रवासाला निघणार आहोत। पेशेंट वहाँ पे वेट भी कर रहे हैं क्योंकि काफ़ी दूर से आते हैं, तो अगर मैं आधा घंटा भी लेट हुआ तो कोई मेरे लिए रुकने वाला नहीं है वहाँ पे, क्योंकि काफ़ी दूर से, मुंबई के बाहर से, ऑल ओवर इंडिया से वहाँ पे पेशेंट्स दवा लेने के लिए आते हैं। यहाँ से आगे के लिए चलते हैं। ये मुंबई खोपोली बाईपास है और नागोटने से हम लोगों ने लेफ्ट मारा है और ये रोड जो है ये सीधा पाली गणपति के लिए जाता है। तो इसी रास्ते पे गणपति मंदिर के पहले Sudhagad के लिए एक लेफ्ट आएगा, तो मैं वो लेफ्ट आपको बताऊंगा। और राइट में आप देख सकते हो कि यहाँ पे नदी है। क्या पाली वाले रोड पर जब आओगे तो गणपति मंदिर के पहले ये आपको बोर्ड दिखेगा, उन्हेरे कुंड। लेफ्ट में उन्हेरे कुंड है, सीधा पाली है। लेफ्ट में जो उन्हेरे कुंड है, हमें लेफ्ट मारना है आगे से। और ये रास्ता जो है ये जाता है गर्म पानी के कुंड की तरफ। तो अभी मैं आपको जो लेके जा रहा हूँ गर्म पानी का कुंड है, वहाँ पे हम जाएंगे। और वहीं से सीधा रास्ता ये उन्हेरे गांव में जाता है, जहाँ पे आपको पवार जी मिलेंगे जो दवा देते हैं। ये रास्ते से आगे आने पे आपको दिखेगा एक ग्रीन कलर का बोर्ड है, उन्हेरे गर्म पाण्याचे झरे, और एक छोटा से ब्रिज लगेगा आपको, वो ब्रिज को हमको क्रॉस करना है। ये राइट में गर्म पानी का कुंड के लिए रास्ता जाता है, जो राइट वाला रोड है। ये आगे से हमें यहाँ पे लेफ्ट मारना है।
Cancer Ayurvedic.
औषध घेऊन चाललेत लोक, चाललेत ना, औषध घेऊन चाललेत.
हे सर्व तिथेच आले लोक।
चालू करो।
तो एट लास्ट हम पवार जी के घर पर पहुंच गए हैं और यहाँ पे बाहर का मैं आपको थोड़ी देर में भी दृश्य दिखाऊंगा कि बाहर काफ़ी पेशेंट्स हैं, ऑल ओवर इंडिया से पेशेंट यहाँ पे आ रहे हैं और जो मेडिसिन लेके जा रहे हैं।
किती?
39.
39.
हम्म.
पोस्ट पाली.
यहाँ पर जितने भी पेशेंट्स आते हैं तो यहाँ पे किस तरीके का, मतलब यहाँ पे आने के बाद में क्या प्रोसेस है, मैं आपको पहले उस प्रोसेस के बारे में थोड़ा बताता हूँ। यहाँ पे मैं अगर आपको दिखाऊंगा तो जितने पेशेंट्स आते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले उनका रजिस्ट्रेशन होता है और उनके रिपोर्ट्स यहाँ पे चेक करते हैं। रिपोर्ट्स चेक होने के बाद में अंदर जो यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे डॉक्टर बैठे हुए हैं। यहाँ पे वो आपके रिपोर्ट्स जो है यहाँ पे वेरीफाई किया जाता है कि आपको कैंसर है या नहीं है,
मैं डॉक्टर शुभांगिनी सावंत। यहाँ पे सब कैंसर के पेशेंट आते हो तो पहले मैं पेशेंट्स के सब रिपोर्ट देखती हूँ, जैसे कि पेट स्कैन और उनके ब्लड टेस्ट, बायोप्सी। तो मुझे कंफर्मेशन चाहिए कि उनको कैसा टाइप का कैंसर है, क्या है, कहाँ तक फैला है, स्टेज कौन सी है, ये सब पता होता है। तो उसके बाद ही हम लोग मेडिसिन उनको देते हैं। विदाउट
क्योंकि ये वीडियो स्पेशली उन्हीं के लिए बनाया जा रहा है कि जो अब तक यहाँ पे नहीं आए उनको आइडिया मिले कि बेसिकली यहाँ पे क्या होता है।
यस, उनके रिपोर्ट्स चाहिए ना उनको कंफर्म। हम लोग कभी कभी पेशेंट ऐसे भी आते हैं कि उनको कैंसर नहीं रहता है, सिर्फ हाँ बायोप्सी रिपोर्ट किया, नियोप्लाज्म है या अदर कुछ ट्यूमर है, लेकिन वो आते हैं तो हम लोग उनको नहीं देते कि हाँ बाबा आपका कैंसर कंफर्म नहीं है। तो पहले मुझे देखना पड़ता है कि क्या रिपोर्ट में है।
तो आप यहाँ पे आते हो तो आपके लिए एक प्लस पॉइंट है कि यहाँ पे डॉक्टर अवेलेबल है जो आपका रिपोर्ट यहाँ पे वेरीफाई करते हैं, उसके बाद में ही आपको यहाँ पे मेडिसिन दिया जाता है। गेल्या वेळेला फर्स्ट टाइम आलेले,
गेल्या वेळेला फर्स्ट टाइम, आता एक महिन्यानी परत आले.
11 तारखेला आलेले.
अच्छा, एक महिन्यानी परत आले आणि एक महिन्याच्या औषधामध्ये आपल्याला काय आराम पडलं, काय फरक पडलं?
वारावाज महिना.
फरक पडला म्हणजे आतून जी सूज होती ती जरा कमी झालेली आहे.
हां हां, कमी झाले.
काय आणि खायला वगैरे व्यवस्थित हातानं जमतं.
अच्छा, औषधाने आराम पडत आहे ते. आपण कुठून आलात?
सातारा.
ये सातारा से आए हुए हैं। इनको माउथ कैंसर है। एक महीना पहले उन्होंने दवा लिया था, जो इनको पहले खाने में दिक्कत हो रही थी, खाना खाने में, और उसके बाद जब मेडिसिन लेने के बाद में इनका ये कहना है कि इनको जो पहले तकलीफ थी ते आता कमी झालं तुम्हाला थोडं, म्हणजे तुम्हाला जेवायला होतोय, आधी होत नव्हतं। तो एक महीने की दवा में इनको ये फ़र्क है, इसका मतलब कि दवा असर करता है। क्योंकि नेट पे क्या हो रहा है कि काफ़ी लोग, आप लोग काफ़ी लोग सवाल कर रहे हो, क्योंकि मैं रॉन्ग पर्सन होता हूँ, क्योंकि मैं वैद्य नहीं हूँ, मेडिसिन मैं नहीं देता हूँ, तो मैं उस पर कमेंट करना या रिप्लाई देना गलत था। यहाँ पे मैं इसके लिए आया हूँ कि मैं आपके जो कमेंट्स का जवाब है आपको यही पेशेंट से उन्हीं से आपको जवाब भी मिले, क्योंकि आपको देखना भी था कि कहाँ आते हैं लोग, कैसे आते हैं, किस तरीके का दवा दिया जाता है। तो आज मैं आपको सारी चीज़ें और सारी जानकारी उसके बारे में दूंगा।
जब पेशेंट आते हैं तो पहले हम लोग फ़ोन पे किसी का अपॉइंटमेंट नहीं लेते, यहाँ आने के बाद अपॉइंटमेंट लेते हैं, यहाँ आके नंबर लगाते हैं। पेशेंट तो काफ़ी दूर दूर से आते हैं, कभी उड़ीसा से आते हैं, दिल्ली से आते हैं, हरियाणा, पंजाब, यहाँ से आते हैं। तो यहाँ आने के बाद नंबर लगाते हैं। तो यहाँ आके फिर पहले हम लोग उसको इन्फॉर्मेशन देते हैं कि कैसे उसका नंबर लेके सब डिटेल्स लेते हैं, पहले एक फॉर्म भर के लेते हैं कि उसने ऑपरेशन किया है नहीं किया है, सब डिटेल्स बताते हैं। और उसके बाद वो हम लोग जो हमारे आयुर्वेदिक डॉक्टर हैं उनके पास भेज देते हैं उस, और उनको ट्रीटमेंट होने के बाद मेन डॉक्टर के पास जाते हैं।
यहाँ पे आप देख सकते हो कि सभी के लिए आयुर्वेदिक दवाएं यहाँ पे पैक करके यहाँ पे रखे हुए हैं। जो यहाँ पे आते हैं उनको पर्सनली मिल जाता है, और जो पेशेंट यहाँ पे नहीं आते हैं उनके रिलेटिव को रिपोर्ट्स लेके आते हैं, उनके रिलेटिव को दे देते हैं। और सेकंड टाइम आपको आने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इनके पास में सारा रिकॉर्ड यहाँ पे मेंटेन होता है। ये आपको कुरियर से यहाँ से मेडिसिन आपके डेस्टिनेशन पे भेज देते हैं।
माझं नाव महेश मोतीराम सांगो. माझ्या मित्रांनी मला एक व्हिडिओ पाठवलेला, त्या व्हिडिओच्या ॲड्रेसवर मी इथे आलो. आता हा माझा तिसरा महिना आहे. मला खूप फरक पडला आहे. मी आता बघा कसा आहे, एकदम कडकमध्ये एकदम.
तर ते तर आहे, आपण एकदम ठणठणीत वाटत आहात आणि हेच आहे की म्हणजे औषधाने फरक पडत आहे की नाही, त्यासाठीच आपण हे व्हिडिओ बनवत आहोत.
नाही, एकदम परफेक्ट फरक.
बेसिकली म्हणजे आपला काय काय प्रॉब्लेम होता आपल्याला?
आता माझा तिसरा महिना आहे. मला प्रोस्टेटचा कॅन्सर होता.
अच्छा, आणि आधी आणि आतामध्ये आपण आधी हॉस्पिटलला गेलेलात की तिथे काय सजेस्ट केलेलं आपल्याला?
हां, एकदम खूप फरक. हो, गेलेलो मी तिथे. मला ते केमो आणि हे घ्यायला सांगितलेलं, लाईट, पण मी ते नाही घेतलं.
हां हां,
मला मला नाही घ्यायचं आहे ते. ते डॉक्टर बोला ओके, वांदा नाही. मग मला हा ॲड्रेस माहीत पडला म्हणून मी इथे आलो. आता हा माझा तिसरा महिना आहे.
तिसरा महिना आहे आणि आपल्याला फरक जाणवतोय आता, एकदम फरक जाणवतोय आता.
एकदम फरक आहे.
आणि कुठून आलात आपण?
मी मुंबईवरून आलो आहे, खारदांड्यावरून आलो.
मुंबईला कुठे? खारदांडावरून. वीडियो पर कुछ लोगों के कमेंट्स आए थे कि यहाँ पे रिकॉर्ड कैसे मेंटेन किया जाता है, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि स्टार्टिंग में जो रजिस्ट्रेशन होता है, जहाँ पे नाम कॉन्टैक्ट नंबर लिए जाते हैं, यहाँ पे सारे टिक होते हैं। आपको कैंसर कब डिटेक्ट हुआ है, किस तरीके का कैंसर था, ऑपरेशन हुआ या नहीं हुआ है, कैमो लिया है, रेडिएशन लिया है, उस सारी चीज़ों की इसमें जानकारी होती है और किस तरीके का मेडिसिन आपका चल रहा है। तो इस तरीके के यहाँ पे आज के दिन के मैं अगर आपको दिखाऊंगा तो यहाँ पे ये बंच पड़े हुए इतने
हाय, मेरा नाम राहुल गुलाब दानकर और मैं मुंबई से आया भायखला से।
लाउड थोड़ा।
और मुझको 2-2.5 महीने हुए कि मुझको ब्लड कैंसर का बताया था बॉम्बे हॉस्पिटल में। उसके बाद उधर ही ट्रीटमेंट चल रहा था। पूरा एक महीना हुआ, फर्स्ट केमो हुआ था। उसके बाद बोले थे कि 4-5 केमो और लगाने पड़ेंगे। वैसे बैठे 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 यूट्यूब पर मैंने देखा वीडियो और यहाँ का, तो चाचा के साथ यहाँ पर आकर हमने यहाँ से दवाई ली और एक महीने के बाद आज हम आ रहे हैं। तो जैसे मैंने ये आयुर्वेदिक दवा ली तब से बहुत अच्छा मतलब रिजल्ट भी आया।
कितने दिन से ये चल रहा है यहाँ पे ट्रीटमेंट?
एक महीना हुआ आज।
एक महीना।
हाँ।
तो एक महीने के पहले का और एक महीने के बाद में मतलब आपको इम्प्रूवमेंट नज़र आ रहा है।
बहुत।
आप तो जो एक महीना पहले आपका फिटनेस था और अभी एक महीने के बाद ये मेडिसिन चालू करने के बाद में आपको फिटनेस में बिल्कुल एकदम बहुत फ़र्क लग रहा है।
हाँ। हाँ, बहुत बढ़ोतरी हुई।
तो इसके लिए आप आज सेकेंड टाइम आए हो मेडिसिन कंटिन्यू रखने के लिए।
हो, कंटिन्यू करने के लिए।
समीर, ये बताना कि अब तक अभी कितने बजे और कितने पेशेंट्स अब तक यहाँ पे आए हुए हैं?
अभी 1:30 बज गए हैं और अभी तक पेशेंट आ गए 105।
और अभी कितना नंबर चल रहा है
अभी चल रहा है 40।
और कितनी अपेक्षा है कि और बढ़ सकते हैं पेशेंट्स, या कितने पेशेंट्स को आप लोग यहाँ पे स्टॉप कर देते हो कि इतने स्पेसिफिक या जितने आते हैं सबका यहाँ पे चेकअप होगा
हम लोग 150 पेशेंट का पकड़ के चलते हैं, पर हाँ टारगेट, पर उतना नहीं आता है, कभी 120 125 ऐसे आता है
टारगेट? तो ये होता है कि जितने लोग आए सबको यहाँ पे चेक करते हैं, क्योंकि काफ़ी दूर दूर से लोग यहाँ पर आते हैं,
सब कुछ। जब तक लास्ट पेशेंट जाता नहीं तब तक हम लोग बंद नहीं करते पूरा।
क्योंकि काफ़ी दूर दूर से लोग यहाँ पे आते हैं, तो किसी को रिटर्न नहीं जाना पड़े इसलिए।
ठीक है, बराबर।
पवार जी की मिसेस है जो यहाँ पे बैठी हुई है,
इसको क्या कर सकता है, इसको कुछ नहीं करेगा।
मैं दिल्ली से आया हूँ।
दी जाती है।
मुझे इस मेडिसिन के बारे में फेसबुक के ऊपर जो यूट्यूब चैनल के ऊपर लॉन्च वीडियो रिकॉर्डिंग है उसके द्वारा पता चला और मुझे पता चला कि इसमें आयुर्वेदिक जो जड़ी बूटियाँ हैं उनका इस्तेमाल किया जा रहा है, जो कीमो से बेटर रहेंगी, हमारे शरीर को नुकसान नहीं पहुंचेगा। मेरा आने का मेन रीज़न यही है। वो कैंसर का तकलीफ़ है, उसी के इलाज के लिए हम यहाँ पर आए हैं और हमको ये आशा है कि हमारा अच्छा रिलीफ मिलेगा, जो और लोगों का रिस्पॉन्स हमने सुना है यूट्यूब।
मैं ज़ोएब अली खंडवा MP से आया हूँ।
आपको कैसे पता चला यहाँ के बारे में?
मैंने यूट्यूब पे इनका वीडियो देखा था और भी कुछ लोगों से इनकी तारीफ़ सुनी थी कि इनके यहाँ काफ़ी अच्छा ट्रीटमेंट होता है और लगभग लगभग 90% लोग सही हो ही जाते हैं इनके मतलब इनके ट्रीटमेंट से।
बराबर।
तो इसलिए मैं जो है इनकी काफ़ी तारीफ़ सुन के यहाँ आया।
तो आज आप यहाँ पे कितने बजे पहुँचे हो?
मैं सुबह 9 बजे आ गया था यहाँ।
और जैसे आप डायरेक्टली वहीं से यहाँ पे आए हो कि यहाँ पे आके कहीं पे वेट किया था आपने?
नहीं, मैं खंडवा से कल्याण आया, कल्याण से फिर कपोली, कपोली से यहाँ आया, फिर पाली, पाली आके कल रात होटल में रुका।
अच्छा, काफ़ी दूर से आपको, मतलब काफ़ी दूर का प्रवास करना पड़ा होगा।
जी हाँ, 16 घंटे लगे मुझे आने में।
और क्या चीज़ की तकलीफ है आपको?
मुझे ज़बान का कैंसर है।
जबान का। और आप फर्स्ट टाइम आए हो?
जी, फर्स्ट टाइम आया।
ठीक है। तो दोस्तों एक चीज़ों का आप ध्यान रखिए कि अगर आप यहाँ पे पर्सनली नहीं आए हैं तो प्लीज़ आप वीडियो पे गलत कमेंट नहीं कीजिए, क्योंकि इसमें क्या होता है, गलत कमेंट करने से जो ज़रूरतमंद लोग हैं जिनको यहाँ पे आना भी है वो गुमराह होते हैं। तो प्लीज़ किसी को गुमराह ना कीजिए, क्योंकि यहाँ पे अलग अलग तरीके का दवा है। कैंसर सिर्फ एक ही नहीं है, बहुत प्रकार के कैंसर है, लेकिन कुछ कैंसर जो होते हैं कॉमन होते हैं तो उनके लिए एक अलग से दवा होता है। और जैसे इन्होंने बताया कि अलग अलग टाइप का कोई डिटेक्ट होता है तो जैसे बाहर डॉक्टर बैठे वो भी प्रिस्क्राइब करते हैं कि इनको इस तरीके का और इतने लिमिट में दवा देना है, तो उनको अलग बॉक्स में, क्योंकि मैं यहाँ पे आने के बाद मैं देख रहा हूँ कि पवार जी कम से कम मेरे सामने 20 से 25 बार उठ के वो बॉक्स में अलग दवा देने के लिए भी और पैकेट्स ऐड करने के लिए गए हैं। तो जो भी वीडियो, अगर आप वीडियो पे कमेंट करते हो तो बहुत सोच समझ के कमेंट कीजिए, गलत कमेंट बिल्कुल मत कीजिए और किसी को गुमराह मत कीजिए।
माझे नाव महादेव जयवंत भांडे, मूळ राहणार मी पुणे जिल्हा, भोर तालुका.
मुलाला काय प्रॉब्लेम होता आपला?
तर माझ्या मुलाला तर त्याचा डोळा हळूहळू लहान होत चालला. तर मोठ्या हॉस्पिटलमध्ये ट्रीटमेंटला गेलो तर MRIमध्ये ते गाठ सांगितलं, मेंदूच्या खाली आणि नसा. आम्ही टाटा हॉस्पिटलला ट्रीटमेंट चालू केली. त्याची बायोप्सी, त्यांची मिटिंगही झाल्या. तर मिटिंगीनंतर सांगितलं की त्याचं ऑपरेशन होऊ शकत नाही, जरा क्रिटिकल जागा आहे, आपण किमो चालू करून गाठ बारीक करू. पण त्याला पहिला किमो दिला. दिल्यानंतर त्याला अशी परिस्थिती होती की काही खाऊ त्याने, पाणी पिऊ खाऊ, बाहेर फेकलं जायचं, उलटी व्हायची. त्याच्यानंतर मी यूट्यूबवर पवारदादांचा फोटो बघितला, व्हिडिओ बघितला. व्हिडिओ बघितल्यानंतर मी त्यांना फोन केला, असा असा प्रॉब्लेम आहे, काय करू मी? बोलले या उद्या. दुसऱ्या दिवशी मी लगेच पहाटे निघालो, 9 वाजता इथं आलो. तर त्यांनी औषध दिलं. औषध दिल्यानंतर एक 3 ते 4 दिवसातच त्याला अशी भूक लागल्यासारखी गेली, म्हणजे खावंसं, काहीतरी खावं वाटत. आणि आज जवळजवळ एक म्हणजे 40 दिवस, किती 30 60 दिवस 50 दिवस झाले तो औषध खातोय. तर हां, इथलं औषध खातोय.
इकडचं औषध जो घेतलं.
तर त्याला जवळजवळ 20 ते 25% त्याचा डोळा म्हणजे आपोआप उघडतो, म्हणजे गाठ नॉर्मल झाल्यासारखीच लहान झाली.
यहाँ पे जो लोग कैंसर पेशेंट्स या उनके परिवार के लोग ऑल ओवर इंडिया, Maharashtra जहाँ से भी आए हैं, तो उनको एक्चुअली यहाँ का किस तरीके की व्यवस्था है इसका बिल्कुल आइडिया नहीं होता है। कोई 15-16 घंटे का ट्रैवल करके यहाँ पे पहुँचते हैं, कोई 2-2 3-3 दिन के ट्रैवल के बाद में थके हुए यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे आने के बाद अगर कुछ खाने पीने की व्यवस्था नहीं हो तो एक तकलीफदायक उनको हो सकता है। और अगर कुछ व्यवस्था है भी तो गांव के बिल्कुल बाहर जाना पड़ेगा मेन सड़क पर। तो यहाँ पे गांव के कुछ बचत गट के कुछ महिलाएं हैं जिन्होंने यहाँ पे व्यवस्था की है। झुनका भाकर है, वड़ा पाव है और काफ़ी चीज़ें इन्होंने बनाया है। और इनका इंटेंशन ये है कि लोगों को बाहर नहीं जाना पड़े। अगर इनके गांव में कोई ट्रीटमेंट करवाने आ रहा है तो इनके बचत गट की जो महिला ये मिल के यहाँ पे उनके लिए अपने तरफ से जो भी छोटा मोटा बना सकते हैं, जो इनके लिए पॉसिबल है, वो यहाँ पे इन्होंने व्यवस्था किया है।
4 संडे हो गए यहाँ पे हमने ये स्टार्ट किया है। यहाँ पे सामने जो दवाखाना है वहाँ पे जो पेशेंट आते हैं या फिर उनके जो रिलेटिव्स आते हैं, वो सुबह से शाम तक यहीं पे रहते हैं, तो उनके खाने के लिए या पीने के लिए कोई ज़रूरत की चीज़ें चाहिए, इसलिए हमने ये स्टार्ट किया। यहाँ से बहुत दूर जाना पड़ता है उन लोग को, तो फिर हमने सोचा कि यही स्टार्ट करते हैं, तो उनको भी और हमको भी थोड़ा मतलब काम मिल गया और उनकी भी ज़रूरत।
नहीं बिल्कुल, क्योंकि उनको भी कुछ मिला और जो बचत गट है उनका भी काम निकले।
हाँ,
तो किस किस चीज़ की मतलब आप यहाँ पे उनके लिए व्यवस्था करते हो, क्या क्या चीज़ आप यहाँ पे बनाते हो उनके लिए?
झुनका भाकर है, वड़ा पाव, इडली सांभर, चाहा है, कॉफ़ी, बिस्किट्स है।
चहा.
हे आता गरम बनवलं आहे झुणका, हे झुणका बनवलेलं आहे।
गरम आहे.
अच्छा, झुणका बरोबर हे भाकरीची व्यवस्था आहे। 80 रुपीज़ में आपको झुणका, चावल की रोटी आपको झुणका के साथ में मिलेगी। 10 रुपये चाय की प्राइस है।
आणि सांबार.
अच्छा, 4 इडली आणि सांबर, ते कसं प्लेट आपण देतो लोकांना, कितीला? 30 रुपये में आपको यहाँ पे इडली सांभर अवेलेबल है। 2 वड़ा पाव का एक प्लेट है जिसमें 2 वड़ा पाव आएगा, वो आपको 30 रुपये में पड़ेगा। जो गांव के इनके प्रोडक्ट है, ये जो हाथ से बनाते हैं, ये पोहा पापड़ है, पालक पापड़, उड़ीद की पापड़ है, ये कुरडई है और ये पापड़ी है। और मकर संक्रांति बिल्कुल पास में है तो ये लोगों ने तिलगुड़ भी बनाया है, जो तिल के लड्डू, तिलगुड़ मतलब तिल के लड्डू को बोला जाता है, वो भी उन्होंने यहाँ पे बना के रखा है। और जो मैंने आपको चावल की रोटी बताई थी, इस तरीके से चूल्हे पे यहाँ पे बना के आपको, मतलब टिपिकल गांव के स्टाइल में आपको बना के यहाँ पे खाना अवेलेबल है। अगर आपको मेरे पीछे पहाड़ जो नज़र आ रहा है वो है भल्लाड़ेश्वर, जो महागणपति है, अष्टविनायक में से एक गणपति मंदिर है वो, जहाँ पे लोग दर्शन के लिए आते हैं। और ये अभी सनसेट होने को है, मैं आपको सन दिखा देता हूँ। ये सन है, सनसेट होने को है। और आज पेशेंट्स जो ऑल ओवर इंडिया से आए, कुछ पेशेंट से मेरी मुलाकात हुई, जैसे कि कोई उड़ीसा से आए थे, छत्तीसगढ़ है, दिल्ली है, उसके बाद झारखंड है और MP से आए हुए थे, मध्य प्रदेश से, कि काफ़ी लोगों ने 3-3 दिन का सफ़र करके यहाँ पे जो मेडिसिन लेने के लिए लोग पहुँचे थे। कुछ लोगों से मेरी बात हुई, कुछ लोगों का मैंने इंटरव्यू इसलिए नहीं किया कि हर पेशेंट आपके लिए, या मैं हर पेशेंट को मैं रिक्वेस्ट करके लोगों के लिए उनको कैमरे पे नहीं ला सकता, वो मेरे से नहीं हो रहा था। और एक चीज़ ये भी थी कि इतने पेशेंट आए यार कि देख के इतना बुरा भी फील हो रहा था कि ऐसे एक एक कंडीशन में थे, इतने कैंसर का रोग सोचो इतना फैला हुआ है। जैसे <clears throat> Tata hospital में जिस तरीके की गर्दी लगती है, आने वाले दिनों में मेरा दावा है कि पवार जी के यहाँ पर उस तरीके का क्राउड लगेगा, क्योंकि उनका घर बड़ा है, पार्किंग की जगह थी, तो ये कुछ था कि लोग जो आ रहे तो उनके बैठने का वहाँ पे अरेंजमेंट है। घर बड़ा होने की वजह से वहाँ पे डॉक्टर का अरेंजमेंट उन्होंने किया है, जो डॉक्टर भी बैठ के वहाँ पे चेकअप कर रहे हैं। और पवार उनकी पूरी फैमिली इसमें लगी हुई है। और उनको <clears throat> शाम हो गई लेकिन अब तक उनको खाना खाने का मौका नहीं मिला है। और ये प्यारा सा सनसेट, मैंने वहाँ लोगों के बीच में वीडियो वाइंड अप नहीं किया, इसके लिए मैं गांव से थोड़ा बाहर आया हूँ और यहाँ पर आकर मैं अपनी वीडियो को वाइंड अप कर रहा हूँ। ये वीडियो आपको पसंद आता है और आपको लगता है कि ये काम का वीडियो है और ये और लोगों तक जाना चाहिए, इसकी जानकारी और लोगों तक पहुँचना चाहिए ताकि और कैंसर पेशेंट्स को इस वीडियो से फ़ायदा हो, तो आप इस वीडियो को बिल्कुल लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, वीडियो पे कमेंट कीजिए, अपने दोस्त यार में शेयर कीजिए ताकि <clears throat> ये जानकारी और लोगों तक पहुँचे। तो मैं कर रहा हूँ अपने वीडियो को वाइंड अप। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो भी मैं अपडेट करूँगा तो सबसे पहले वो अपडेट आपको मिले। मिलूँगा मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।